Hello students, welcome to our channel NEET digital classes. हम कर रहे हैं एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ को, जिसमें हम ten thousand plus question series को कर रहे हैं, जो आपके neet एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आपको। अगर आप एक neet एस्पिरेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसको हर उस बच्चे के साथ शेयर कीजिए जो neet की प्रिपरेशन कर रहा है, जो neet का एग्ज़ाम देने वाला है। इसका फ़ायदा आपको तब देखने को मिलेगा जब आप अपना neet एग्जामिनेशन को देकर आएंगे, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। हम यहाँ पर इन ten thousand plus question series में सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट हैं, सारे एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन, सारे एग्ज़ाम वाले क्वेश्चन, अलग अलग बुक के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इस क्वेश्चन सीरीज़ के अंदर मिल जाएगी, जो भी आपके neet एग्जामिनेशन के लिए इम्पोर्टेंट है। आपके एनसीईआरटी के एक कॉन्सेप्ट पर आपको हर क्वेश्चन यहाँ पर मिल जाएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को दूसरों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाने का। हमारा एक और चैनल है Maahi biology classes, आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। आप अगर एनसीईआरटी को अच्छे से पढ़ना चाह रहे हैं तो आप वहां जाकर उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए फिर शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस वीडियो में हम जो चैप्टर कर रहे हैं, मैंने दो ऑलरेडी वीडियो बना रखी हैं, हमारा biological classification के और एक आपका बना रखा है हमारे हमने the living world का। आज हम biological classification चैप्टर को ही आगे कंटिन्यू करेंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। यहाँ पर ट्वेंटी नंबर वन नंबर आपको इसलिए शो हो रहा है क्योंकि ऑलरेडी ट्वेंटी क्वेश्चन हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। Mode of nutrition in fungi is, कवक में जो पोषण का तरीका है वो क्या है? पैरासिटिक है, सेप्रोफिटिक है, ऑटोट्रॉफिक है या फिर हेटेरोट्रॉफिक है। तो देखिए अगर हम देखें तो जो कवक होते हैं वो हेटेरोट्रॉफिक होते हैं। हेटेरोट्रॉफिक में आपको कैटेगरी मिल जाएंगी, लेकिन हम उनको क्या बोलेंगे, हेटेरोट्रॉफिक होते हैं, मतलब परपोषी होते हैं। वो अपना भोजन स्वयं से नहीं बना सकते। और इनमें मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या होता है, अवशोषित प्रकार का होता है, एब्जॉर्वेटिव टाइप का होता है, मतलब कि ये अपने भोजन को बाहर, शरीर के बाहर पचाते हैं, ये एंजाइम को रिलीज़ करते हैं जहाँ भोजन देखते हैं और फिर उसको डाइजेस्ट होने के बाद अपने शरीर के अंदर लेते हैं। ठीक है, तो इसके लिए जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty two, cell wall of all fungi consist of the polysaccharide. सभी कवक की कोशिका भित्ति इस पॉलीसेकेराइड से बनी होती है। देखिए ऑप्शन दे रखे हैं आपको काइटिन, सेल्यूलोज, सिलिका और पैक्टिन। हमारे इस क्वेश्चन के लिए जो आंसर है ये सीधे सीधे आपके एनसीईआरटी में जो टेबल दे रखा है वहां पर भी है, आपके एनसीईआरटी में सीधे सीधे मेंशन है।
जो कवक जो होते हैं, फंजाई जो होते हैं, उनकी सेल वॉल कोशिका भित्ति बनी होती है काइटिन की, जो कि नैग का पॉलीमर होता है। ये एक मतलब सेम चीज़ है बैक्टीरिया के अंदर और यहाँ पर फंजाई के अंदर, वहाँ पर भी नैग पाया जाता है, प्लस वहाँ पर नैम भी होता है, एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन, ठीक है। तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन है वो काइटिन है हमारा ए। जो कवक होते हैं उनकी सेल वॉल काइटिन से बनी होती है। अगर हम सेल्यूलोज की सेल वॉल देखेंगे तो वो हमें कहाँ मिलती है, प्लांट्स के अंदर मिलती है। कुछ प्रोटिस्टा में भी देखने को मिलते हैं जो हमारे एल्गी होते हैं। और यहाँ पर सिलिका देखिए, सिलिका एक इम्पोर्टेंट है। ये सिलिका किसकी सेल वॉल में पाया जाता है, तो सिलिका डायटम्स जो होते हैं एल्गी, जिनको हम प्रोटिस्टा के अंदर रखते हैं, उनके सेल वॉल में हमको सिलिका देखने मिलता है। ये एक अच्छा कैरेक्टर है उनका। यहाँ वहाँ पर सिलिकिफाइस अर्थ भी बनती है, ठीक है। और पैक्टिन सेल्यूलोज के साथ, पैक्टिन मतलब प्लांट्स में पाया जाता है, ठीक है। तो इसके लिए हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Kingdom Animalia is characterised by, देखिए जंतु जगत की विशेषता है heterotrophic, eukaryotic, multicellular, having no cell wall in their cells, reserve food glycogen और fat, holozoic nutrition, all of this. तो देखिए जो एनिमेलिया जगत है, हमें पता है फाइव किंगडम classification को हम पढ़ते हैं, वहाँ पर फाइव किंगडम दे रखे हैं, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई और आपका प्लांटी एंड एनिमेलिया। एनिमेलिया का करेक्टर है, वहाँ पर क्या होते हैं, सभी हेट्रोट्रॉफिक होते हैं, मतलब कोई भी ऑटोट्रॉफिक नहीं होगा, यूकैरियोटिक होते हैं, आपके मल्टी सेल्यूलर होते हैं और उनमें सेल वॉल नहीं होती है। किंगडम एनिमेलिया के अंदर सेल वॉल नहीं होती है, ये उनका करेक्टरिस्टिक, ठीक है। उनमें जो रिजर्व फूड होता है वो ग्लाइकोजन और फैट होता है। और अगर हम देखें इनमें होलोजोइक न्यूट्रिशन होता है, तो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है, all of these. Next question देखते हैं। In the five kingdom of classification of Whittaker there is, Whittaker के पांच जगत वर्गीकरण में नो मेंशन ऑफ वायरसेस, मतलब वायरस जो वायरस होते हैं उनको मेंशन नहीं किया गया है। मेंशन ऑफ लाइकेन, मतलब लाइकेन को मेंशन किया गया है। नो मेंशन ऑफ वायरॉइड्स, मतलब वायरॉइड्स जो है उनको मेंशन नहीं किया गया है। No mention of viruses, viroids and lichen. तो आपको ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ, जो फाइव किंगडम classification है वहाँ पर वायरॉइड्स, वायरसेस, लाइकेन्स, प्रियोन्स, इनको कोई भी स्थान नहीं दिया गया है, कोई भी स्पेस नहीं दिया गया है। तो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हमारा ऑप्शन डी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty five. Organism called methanogens are most abundant in. Methanogens मैं आपको लास्ट वीडियो में अच्छे से बता चुकी हूँ मेथेनोजेंस क्या होते हैं।
तो मिथेनोजन नामक जीव यहाँ सबसे अधिक प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, ये मैंने आपको बता रखा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट में करके बताएंगे। अगर आपने पहले की वीडियो नहीं देखी है तो चैनल पर जाकर क्वेश्चन सीरीज को खोलिए और वो वीडियो को देखिए और इसका आंसर कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। विटेकर प्रपोज, विटेकर ने प्रस्तावित किया टू किंगडम classification, दो जगत वर्गीकरण को, फाइव किंगडम classification, पांच जगत वर्गीकरण को, फोर किंगडम classification, चार जगत वर्गीकरण को, थ्री किंगडम classification, तीन जगत वर्गीकरण को। तो हमें पता है आर एच विटेकर ने फाइव किंगडम classification को दिया था 1969 में। वो फाइव किंगडम कौन कौन से हैं ये मैंने आपको बताया है। टू किंगडम classification किसने दिया था? कैरोलस लीनियस ने दिया था। थ्री किंगडम classification हैकल ने दिया था। फोर किंगडम classification कॉपलैंड ने दिया था, ठीक है। सारे किंगडम classification आपने याद रखनी है किसने दिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 27। In Whittaker Whittaker's five kingdom classification eukaryotes are assigned to. Whittaker के पांच जगत वर्गीकरण में यूकैरियोट्स को रखा गया है। तो all in the five kingdoms, only in four kingdoms, only in three kingdoms या फिर ओनली इन टू किंगडम। तो जो यूकैरियोट्स हैं उनको अगर हम देखें तो यूकैरियोट्स को आपके ओनली फोर किंगडम में रखा गया है। वो फोर किंगडम कौन से हैं? अगर हम मोनेरा को हटा दें तो kingdom Protista, kingdom Fungi, Plantae and Animalia के होते हैं, यूकैरियोट्स होते हैं। जबकि अगर क्वेश्चन ऐसे पूछा जाए आपको कि बहुकोशीय यूकैरियोट को किस किस में रखा गया है, तो वो फंजाई के अंदर रखा गया है, प्लांटी के अंदर रखा गया है और आपको एनिमेलिया के अंदर रखा गया है, क्योंकि यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को हम किंगडम प्रोटिस्टा के अंदर रखते हैं, ठीक है। तो लेकिन इस क्वेश्चन का हमारा सीधे सीधे आंसर है बी, ठीक है, only in four kingdoms. Next देखते हैं, archaebacteria differ from eubacteria in. Archaebacteria इनमें इसमें बैक्टीरिया से अलग हैं। आर्की बैक्टीरिया देखिए बैक्टीरिया को ही मतलब कुछ साइंटिस्ट मानते हैं, अगर हम देखें कार्ल बूज ने बैक्टीरिया को ही सेपरेट कर दिया, वहाँ से आर्की बैक्टीरिया को अलग किया और you bacteria को अलग किया। आर्की बैक्टीरिया मतलब सबसे प्राचीनतम टाइप के बैक्टीरिया, सबसे पहले प्रिमिटिव टाइप के बैक्टीरिया, ठीक है। तो वो डिफर होते हैं you bacteria से, मतलब जो बैक्टीरिया होते हैं उनसे डिफर होते हैं वो उनकी सेल मेम्ब्रेन, अगर हम देखें सेल वॉल यहाँ पर ऑप्शन आपका नहीं दे रखा है तो यहाँ पर सेल मेम्ब्रेन, यहाँ पर क्या होता है ब्रांच लिपिड पाया जाता है उसकी सेल मेम्ब्रेन में। तो वो ये सीधे से क्वेश्चन है, आपने सीधे से उसका आंसर करना है, ठीक है। Next question, Specialized cells for fixing atmospheric nitrogen in Nostoc are. Nostoc में वायुमंडलीय नाइट्रोजन को स्थिर करने के लिए विशेष कोशिकाएं हैं। तो देखिए आपको मैंने बता रखा है काफ़ी बार, फिर से रिवाइज कर लेते हैं। नाइट्रोजन फिक्सेशन, नाइट्रोजन फिक्सेशन एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, क्योंकि जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है इतनी बड़ी मात्रा में होने के बावजूद भी प्लांट्स उसको एज इट इज़ नहीं ले सकते, उसको nitrate, ammonium ion, nitrate, nitrite में कन्वर्ट करना पड़ता है और ये काम करते हैं हमारे साइनोबैक्टीरिया, ठीक है। और वहाँ पर साइनोबैक्टीरिया ब्लू ग्रीन एल्गी जो होते हैं इस काम को करते हैं। और ब्लू ग्रीन एल्गी के बारे में हमने एक और इम्पोर्टेंट चीज़ देखी थी, वो क्या करते हैं हमारा, हमारा वो क्या करते हैं, और फर्स्ट टाइम उन्होंने ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस किया था, लेकिन वो क्या करते हैं नाइट्रोजन को फिक्स भी करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन बोलते हैं उसको। तो वो करते हैं कि स्पेशलाइज वेजिटेटिव सेल्स जो होती हैं उनकी, वो करती हैं सीधे ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को मुक्त, ठीक है, फोटोसिंथेसिस। लेकिन नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए एक स्पेशल सेल होती हैं उनके अंदर जो होती हैं हिटेरोसिस्ट, हिटेरोसिस्ट से वो क्या करते हैं नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं। तो हमारे लिए करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया, वो हो गया ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The motile bacteria are able to move by, गमनशील जीवाणु इसके द्वारा स्थानांतरित होने में सक्षम होते हैं, मतलब जो भी गमनशील जीवाणु होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, वो इससे मूव कर सकते हैं। तो उनमें क्या होता है, फ्लैजला होता है, फ्लैजला जो कि फ्लैजलिन नामक प्रोटीन से बना होता है, ठीक है, जो फ्लैजला की हेल्प से वो क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं इधर उधर। फ्लैजला जो होता है, प्रोकैरियोटिक फ्लैजला का थोड़ा सा डिफरेंस होता है आपका यूकैरियोटिक फ्लैजला से, ठीक है। ये थे हमारे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आपको होप कि अच्छे से समझ आया होगा। हम इस 10,000 प्लस क्वेश्चन सीरीज़ में बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन करेंगे जो आपके neet एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करना ना भूलें। हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Thank you.